जिलास्पिताल में एक्सरे अल्टरसाउंड और सिटी स्कैन के लिए आने वाले मरीजों के लिए बड़ी राहत की खबर है अब तक यहां मरीजों को इलाज और जांच के लिए चक्कर लगाने पड़ते थे लेकिन अब नहीं लगाने पड़ेंगे एक दिन में एक्सरे कारी अस्पितालों में चिकिस्य सुविधा को पहले से और बहतर बनाने के लिए सभी आधूनिक सुविधाएं मुहया कराई जा रही हैं मरीजों को अपने स्वास्ते जांच के लिए लंबा इंतजार करना पड़ता है अल्टरसाउंड जैसी जांचों के लिए तारीक मिला करती थी अल्टरसाउंड की मशीन की संक्या बढ़ाए जाने से मरीजों को अगली तारीक का इंतजार नहीं करना पड़ेगा जिलास्पताल के कमरा नंबर 104 में एक और नई अल्टरसाउंड मशीन मरीज की जाच के लिए बढ़ाई गई है जहां दो रेडियो लॉजिस्ट अपनी सेवाएं देंगे साथ ही वरिष्ट टेक्नीशियन की टीम का भी रेडियो लॉजिस्ट का सहयोग मिलेगा जिससे मरीजों के अल्टरसाउंड जल्द हो पाएंगे अदिक्षिका डॉक्टर अनिता शर्मा का कहना है कि विवस्थाओं में सुधार के साथ साथ जरूरी संसादन जिल्द हो पाएंगे जा रहे हैं जिसकी मदद से प्रतेक फ्लोर पर अब पंजी करन विंडो पैथिलोजी लेव साथ ही दवाई वितरन विंडो शुरू कर दी गई हैं जिससे मरीजों की भीड लगने की शिकायत काफी हद तक कम होगी इस करब में हमने हमारे अल्टरसाउंड की मशीन हैं दो तो हम दो जगा चालू कर दिया एक तो ओल जगा है जहां रिडियोलजी विभागे दूसरा ओपीडी में भी ब्लॉक में एक काक्ष हमने अल्टरसाउंड का अलग से चालू कर दिया है मरीजों की लगातार बढ़ती संख्या और मरीजों के भविशय को देखते हुए जिलास्पताल में आने वाले मरीजों को हर संभव इलाज यहां उपलब्द कराया जाएगा वहीं जिलास्पताल प्रशासन की ओर से प्रयास किये जा रहे हैं कि मरीज के लिए PPP मॉडल के तहट CT स्कैन की तरह MRI मशीन भी उपलब्द हो सके उसके लिए शासन इस्तर पर पत्राचार अभी जारी है C News के लिए अनिल कुमार सिंग की रिपोर्ट